नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपनी YouTube channel PFP में। एक और ट्रेडिंग वीक कंप्लीट हो चुका है और मार्केट ने इस वीक बहुत ही ज़्यादा टाइट रेंज में ट्रेड किया है। भले ही फुल फ्लैश तीन ही ट्रेडिंग सेशन थे और एक मुहूर्त ट्रेड था, लेकिन फिर भी 200 पॉइंट की रेंज में मार्केट ने ट्रेडिंग किया है, जो कि काफ़ी ज़्यादा चौंकाने वाली बात है, क्योंकि जनरली अभी nifty 50 500-600 पॉइंट की रेंज में ट्रेड करता है। इस हफ्ते एकदम फ्लैट रिटर्न्स बना कर दिए हैं। तो नेक्स्ट वीक हम मार्केट से क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, कौन से स्टॉक्स पे फोकस कर सकते हैं, इसके बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले F I A D I A activity के बारे में बात करते हैं। आप देख पाएंगे ओवरऑल आपको एफ I S की तरफ से बाइंग होती हुई नजर आई है और डी I S की तरफ से सेलिंग देखने को मिली है और इंस्टीट्यूशंस की तरफ से आपको बाइंग होती हुई नजर आती है। तो मार्केट में वो रिफ्लेक्ट होता हुआ भी नजर आया है। ओवरऑल मार्केट आपको हायर साइड पे सस्टेन होता हुआ नजर आता है। कमोडिटी के बारे में बात करें तो क्रूड ऑयल में आप देख पाएंगे फिलहाल यहाँ पर एक डाउन ट्रेंड देखने को मिला, रिकवरी थोड़ी सी अच्छी देखने को मिली, गिरावट हुई, वापस हमें ये रिकवर होता हुआ नजर आता है। तो फिलहाल क्रूड ऑयल जो ऊपर जा रहा है वो क्लियरली इतना अच्छा संकेत नहीं है। अगर ये लेवल टूट जाता है तो और भी ज़्यादा तेज़ी हमें क्रूड ऑयल में देखने को मिल सकती है। नेचुरल गैस के बारे में बात करें, काफ़ी ज़्यादा वॉलेटिलिटी देखने को मिल रही है। कंटिन्यूसली गिरने के बाद 400 के आसपास सपोर्ट लिया, 500 तक चला गया, जो कि एक अच्छा रनअप है। 2-3 दिन में 25% ऊपर चला गया और वापस हमें ये नीचे भी आता हुआ नजर आता है। ओवरऑल ट्रेंड अभी भी डाउन ट्रेंड है, तो ये एक अच्छी बात है। गोल्ड के बारे में बात करें तो गोल्ड में आप देख पाएंगे फिलहाल यहाँ पर वॉलेटिलिटी कंटिन्यू रहती हुई नजर आती है। ओवरऑल साइडवेज है, लेकिन अंदर ही अंदर आपको अच्छा खासा स्विंग्स यहाँ पर देखने को मिल जाता है। फिलहाल अप्रॉक्सीमेटली पचास हज़ार आठ सौ इक्यावन हज़ार के लेवल से गिरने के बाद पचास हज़ार के आसपास आता हुआ नजर आता है। तो अगर ये लेवल टूट जाता है तो वापस थोड़ी सी और गिरावट देखने को मिल सकती है। 49,500, 49,000 ये सारे लेवल्स गोल्ड में हमें नजर आ सकते हैं। यूएस डॉलर के बारे में बात करें तो यूएस डॉलर अब भी हमें स्ट्रांग ही नजर आता है। 82 के आसपास फिलहाल इसने सपोर्ट बनाया है। तो शॉर्ट टर्म के लिए 82 का जो लेवल है ये इंपॉर्टेंट लेवल हो जाता है। अगर ये लेवल टूट जाता है तो डॉलर आपको वीक होता हुआ नजर आ सकता है और ये आपको 81 की तरफ बढ़ता हुआ नजर आ सकता है। यूएस मार्केट के बारे में बात करें तो नैस्डैक में आपको यहां पर थोड़ी सी रिकवरी देखने को मिल रही है। डाउ जोन्स ने बहुत अच्छा रिकवर किया, एस एन पी 500 उसके पीछे, और सबसे ज्यादा लास्ट में आपको नैस्डैक नजर आता है, क्योंकि जो नैस्डैक के टेक स्टॉक्स हैं वो बहुत ही ज्यादा अंडर परफॉर्म करते हुए नजर आते हैं, लेकिन फिर भी सिचुएशन कंपेरेटिवली हमें बेहतर होती हुई नजर आई है। अप्रॉक्सीमेटली 16,000 के लेवल से आपको ये गिरावट देखने को मिली है। 11,000 के भी नीचे आपको नैस्डैक जाता हुआ नजर आया, रिकवरी देखने को मिल रही है। दो हफ्ते से रिकवरी चलती हुई नजर आती है। इसका जो एक इंपॉर्टेंट लेवल है 12,000 का लेवल है। प्रीवियसली भी आप देख पाएंगे 12,000 का लेवल काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहा था, यहां पर भी इसने टाइम स्पेंड किया था।
फिलहाल भी इसने यहीं पर सपोर्ट लेकर प्राइस एक्शन बनाकर गिरावट दिखाई थी। तो वीकली चार्ट पे 12000 का लेवल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है और यहाँ पर आपको एक ट्रेंड लाइन भी नजर आती है, तो ये ट्रेंड लाइन भी अप्रॉक्सीमेटली 12000 के आसपास ही है। तो ये लेवल अगर टूट जाता है तो हम मान सकते हैं कि अभी नैस्डैक में हमें स्ट्रेंथ बढ़ती हुई नजर आएगी। ऑलरेडी डाउ जोन्स तो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, अगर नैस्डैक भी ऊपर जाता है तो वो क्लियरली अच्छी बात हो जाएगी। डेली चार्ट पे आते हैं। डेली चार्ट पे देखिए नैस्डैक किस प्रकार से एक पैटर्न में आपको दिखाई पड़ता है, इस प्रकार का कुछ पैटर्न लग रहा है। डाउ जोन्स ऑलरेडी यहां पर पहुंच चुका है, एस एन पी 500 इतना ऊपर निकल चुका है, तो यहां पर नैस्डैक भी उसको फॉलो कर सकता है। 11,500 से 12,000 को जो पूरा जोन है ये एक रेजिस्टेंस जोन है, अगर ये लेवल टूट जाता है तो मान सकते हैं कि भाई पॉसिबल यहां पर हो चुका है, प्रोबेबल बॉटम बनता हुआ नजर आता है। कुछ लोग अब भी एक्सपेक्ट कर रहे हैं और हो भी सकता है कि भाई और भी ज़्यादा रेट हाइक हमें देखने को मिलेंगे, मोस्ट प्रोबेबली और भी ज़्यादा रेट हाइक हो सकते हैं, लेकिन मार्केट ने ऑलरेडी काफ़ी कुछ यहाँ पर फैक्टर इन कर दिया है। 16,000 से 11,000 ऑलरेडी आ चुका है और आपको डाउ जोन्स, एस एन पी 500 हर एक मार्केट में आपको गिरावट देखने को मिली है, सिर्फ यूएस मार्केट की बात नहीं हो रही है। तो ओवरऑल यहाँ पर जितना भी रेट हाइक हो सकता था अच्छा खासा अग्रेसिव भी देखने को मिला, तो मार्केट ने वो यहाँ पर डाइजेस्ट कर लिया है, उसके अच्छे खासे चांसेस हैं। और अगर अब भी कोई थोड़ा सा न्यूज़ आता है, एक आध दो दिन गिर सकता है, लेकिन बहुत ज़्यादा गिरावट जिस हिसाब से भीषण गिरावट ये चल रही थी उस हिसाब से भीषण गिरावट चलेगी, उसके चांसेस अभी फिलहाल थोड़े से कम होते हुए नजर आते हैं। हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि अभी मार्केट में थोड़ी बहुत स्टेबिलिटी तो मिलनी चाहिए। इंपॉर्टेंट इवेंट्स के बारे में बात करें तो हमारी मार्केट में ऑफकोर्स अर्निंग सीजन चल रहा है, तो यहाँ पर L and T, Airtel, Tata steel इनके अर्निंग्स हैं, इस पर हम फोकस कर सकते हैं। आईपीओ भी आने वाला है डीसीएक्स सिस्टम्स का, तो यहाँ पर भी नज़र बनाकर रख सकते हैं। देखते हैं किस प्रकार का रिस्पॉन्स है, अप्लाई करना है नहीं करना है बाद में देखेंगे। रिस्पॉन्स कैसा है ये देखना बहुत ज़रूरी हो चुका है। ट्यूसडे को भी अर्निंग्स हैं, सन फार्मा के हैं, नायका के रिजल्ट आने वाले हैं, टाटा पावर के रिजल्ट आने वाले हैं। एक्चुअली टाटा पावर के रिजल्ट्स ऑलरेडी आ चुके हैं। ऑटोमोबाइल सेल्स का भी डेटा आने वाला है, तो ऑफकोर्स ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। वेनसडे को भी अर्निंग्स है और आईपीओ भी आने वाला है फ्यूजन माइक्रो फाइनेंस का, तो देखने वाली बात रहेगी। लास्ट पिछले कुछ समय में जितने भी हमें फाइनेंस वाले आईपीओ देखने को मिले उन्होंने कुछ ज़्यादा अच्छा परफॉर्म नहीं किया है, चाहे वो एनबीएफसी वाला हो या फिर स्मॉल फाइनेंस बैंक के आईपीओ हो। अब देखने वाली बात है ये कैसा परफॉर्म करता है। थर्सडे को आरबीआई एमपीसी की मीटिंग होने वाली है। देखिए ये एडिशनल मीटिंग है, पहले तो जो शेड्यूल था दिसंबर फाइव सेवन का था, लेकिन यहाँ पर नवंबर थ्री को आपको ये मीटिंग होती हुई नजर आती है। तो अभी क्या डिसाइड होता है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। थर्सडे को है, एक्सपायरी भी है, अर्निंग्स भी हैं, तो अर्निंग्स पर भी ऑफकोर्स हमें फोकस करना है। इंपॉर्टेंट कंपनीज की अर्निंग्स भी हमें दिखाई पड़ती है। फ्राइडे को भी अर्निंग्स हैं, टाइटन की, सिप्ला, मैरिको और Indian bank loan deposit growth का भी डेटा आने वाला है। तो इस हफ्ते मेन जो यहाँ पर इवेंट हो जाता है वो थर्सडे का इवेंट है कि आरबीआई एमपीसी मीटिंग जो कि शेड्यूल नहीं थी, एडिशनल मीटिंग है, तो अब यहाँ पर क्या ऐसा डिस्कस होता है ये जानना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है।
nifty 50 के चार्ट पर हमें क्लियरली पता चलता है कि 17,500 के आसपास जो एक रेजिस्टेंस की तरह काम कर रहा था, सपोर्ट लेकर हमें ये ऊपर जाता हुआ नजर आया है। और फिलहाल तो एस जी एक्स nifty ऑलरेडी 18,000 के आसपास पहुंच चुका है, जो कि क्लियरली काफ़ी अच्छी बात है। रेजिस्टेंस के आसपास पहुंच रहा है, थोड़ा सा संभल कर रहना भी जरूरी है। डेली आर एस आई 61 का लेवल है। ओवरऑल मार्केट हमें स्ट्रांग नजर आता है, लेकिन पिछले कुछ दिनों से मोमेंटम देखेंगे तो मोमेंटम इतना स्ट्रांग नहीं है। मार्केट ऊपर ही जा रहा है, कंटिन्यूसली ऊपर जा रहा है, लेकिन कोई खास मोमेंटम देखने को नहीं मिलता है। इंट्राडे में खास मोमेंटम नहीं हो रहा है। आपको जो भी तेजी देखने को मिल रही है ज्यादातर आपको गैप में होती हुई नजर आती है। अब देखिए मार्केट ऊपर जा रहा है, 18,000 पे एस जी एक्स nifty दिख रहा है, तो वो भी डायरेक्टली गैप ही आपको होता हुआ नजर आता है। इस प्रकार से कोई बुलिश कैंडल आपको यहाँ पर बनती हुई नजर नहीं आती है, तो वो फिलहाल इतनी अच्छी सिचुएशन नहीं है। यहाँ पर अगर हम वीकली चार्ट को देखने की कोशिश करते हैं तो वीकली चार्ट पर आप देख पाएंगे आपको जो लास्ट कैंडल देखने को मिली है एक छोटी सी डोजी कैंडल बनती हुई नजर आती है। तो अगर इसका हाई क्रॉस होता है तो ऑफकोर्स हमें यहाँ पर कंटिन्यूएशन में तेजी देखने को मिल सकती है, और अगर यहाँ पर लो क्रॉस होता है तो बहुत ज़्यादा गिरावट होगी, उसके चांस कम है, क्योंकि ब्रेकआउट आपको यहीं से देखने को मिला है। 17,500 के लेवल से आपको एक जल्दी तेजी देखने को मिल सकती है। और फिलहाल मार्केट 18,000 पे दिख रहा है, तो वो सिचुएशन भी डिस्कस करना जरूरी है। अगर 18,000 पे मार्केट ओपन हो जाता है तो थोड़ा बहुत रेजिस्टेंस आपको ये लेता हुआ नजर आ सकता है, लेकिन बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस लेगा अभी हमें वो उम्मीद नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि भाई ऑलरेडी 18,000 का लेवल टेस्टेड हो चुका है। यहाँ से आपको गिरावट देखने को मिली, यहाँ से गिरावट हुई, यहाँ से शार्प गिरावट हुई, अब वापस ये टेस्ट हो रहा है तो यहाँ से शार्प गिरावट होगी, हमें एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए। हो सकता है आपको डेली चार्ट पे एक कैंडल थोड़ी सी बियरिश देखने को मिले, क्योंकि ऑलरेडी मार्केट में अच्छी खासी तेजी आ चुकी है, मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर जा रहा है, तो 18,000 के लेवल पर अगर खुलता है तो जो बुल्स हैं वो शायद यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं, थोड़ी सी गिरावट हो सकती है, मार्केट वापस इसी लेवल पे आ सकता है जहां पर आज ट्रेड कर रहा है, लेकिन ये कंटिन्यूसली इतना गिर जाएगा, इतना ज़्यादा एक्सपेक्टेशन हमें नहीं रखना चाहिए। मार्केट ओवरऑल स्ट्रांग है, अगर एक दो दिन गिरता है तो वापस बाउंस बैक के चांसेस थोड़े से ज़्यादा नजर आते हैं। मंथली चार्ट पे चलते हैं, मंथ भी हमें कंप्लीट होता हुआ नजर आता है। मंथली चार्ट पे हमें बुलिश नजर आता है, और सिर्फ बुलिश नहीं, एक्चुअली काफ़ी ज़्यादा अच्छा चार्ट यहाँ पर दिखाई पड़ता है। इसका रीज़न मैं आपको लॉजिक में आपको समझाने की कोशिश करूंगा। ये बड़ी तेज़ी चल रही थी, फिर आपको यहाँ पर एक गिरावट देखने को मिली, लेकिन ये गिरावट भी देखिए किस प्रकार से हुई थी। कंटिन्यूसली मार्केट नीचे नहीं आया, आपको यहाँ पर मार्केट एक चैनल में दिखाई पड़ा। कई बार आपको अच्छे खासे स्ट्रॉन्ग बुलिश कैंडल्स भी देखने को मिले हैं, कई बार आपको वीक कैंडल्स भी देखने को मिले हैं। इस प्रकार से मार्केट धीरे धीरे नीचे आया था और फिलहाल यहाँ पर एक बहुत ही बड़ी बुलिश कैंडल देखने को मिली, मार्केट और ऊपर गया, गिरावट देखने को मिली क्योंकि रेजिस्टेंस का लेवल था, दो महीने से बड़ा मोमेंटम हो चुका था, फिर से मार्केट ऊपर पहुंच चुका है।
और अक्टूबर की जो कैंडल है आपको स्ट्रॉन्ग दिखाई पड़ती है, हायर साइड पे दिखाई पड़ती है, तो ये सिचुएशन हमें काफ़ी अच्छी देखने को मिल रही है। 18,000 के ऊपर अगर यहाँ पर मंथली क्लोज हो चुका है, हो जाता है, तो यहाँ पर क्लियरली काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव रहेगा, क्योंकि अब तक 18,000 के ऊपर आपको मंथली कैंडल क्लोज होती हुई नजर नहीं आई है। तो मंथली चार्ट पे तो nifty 50 स्ट्रॉन्ग है, उसमें कोई डाउट नहीं है। अगर हम बड़े चार्ट पे देखते हैं, मंथली चार्ट पे देखते हैं, तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि कुछ समय में हमें उन्नीस हज़ार, बीस हज़ार के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। अगर सत्रह हज़ार होल्ड होता हुआ नजर आता है, अगर nifty 50 सत्रह हज़ार के ऊपर बना हुआ है, तब तक मंथली चार्ट पे लॉन्ग टर्म के लिए कोई टेंशन नहीं है। तब तक आपको उन्नीस हज़ार, बीस हज़ार के जो टारगेट है उसमें कोई इनवैलिडिटी नहीं आएगी, तब तक ये वैलिड टारगेट रहेंगे। सत्रह हज़ार के नीचे आ जाता है तो अलग बात है, वापस हमें गिरावट देखने को मिल सकती है। मिड कैप के बारे में बात करें तो मिड कैप में इतनी ज़्यादा स्ट्रेंथ नज़र नहीं आती है जितनी स्ट्रेंथ हमें फिलहाल nifty 50 में नज़र आई है। लेकिन अच्छी बात है कि भाई वीकनेस भी देखने को नहीं मिल रही है, हायर साइड पे ही आपको ये कॉन्सोलिडेट करता हुआ नजर आता है। मंथली चार्ट इतना ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है जितना nifty 50 का नज़र आता है, लेकिन अगर हमें ये लेवल टूटता हुआ नजर आता है थर्टी वन फाइव हंड्रेड का लेवल, तो nifty मिड कैप भी आपको स्ट्रांग होता हुआ नजर आएगा। स्मॉल कैप में भी सिचुएशन ऑलमोस्ट हमें सेम ही नजर आती है, वो स्ट्रेंथ यहाँ पर दिखाई नहीं पड़ती है जो कि लार्ज कैप में दिखाई पड़ रही है। एक्चुअली काफ़ी ज़्यादा अच्छी तरीके से इंडेक्स आपको मैनेज भी होता हुआ नजर आता है। सेक्टर वाइज आपको यहाँ पर परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। फिलहाल मिड मिड कैप और स्मॉल कैप में अभी इतना ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है। मिड कैप फिर भी ठीक है, ओवरऑल अच्छा ही चल रहा है, लेकिन स्मॉल कैप ओवरऑल अच्छा नहीं चल रहा है। ओवरऑल आप देख पाएंगे आपको ये साइडवेज टेरिटरी में दिखाई पड़ता है। जब तक ये दस हज़ार के ऊपर निकल नहीं जाता है हम ज़्यादा बुलिश इसे नहीं मान सकते हैं। मिड कैप एटलीस्ट अपने हायर लेवल्स पे तो ट्रेड कर रहा है, स्मॉल कैप काफ़ी ज़्यादा नीचे के लेवल्स पे ट्रेड करता हुआ नजर आता है। और ओवरऑल कोई बड़ा मोमेंटम अभी हम स्मॉल कैप में एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं, ना ही गिरावट के साइड पे ना ही तेज़ी के साइड पे। आपको फिलहाल तो स्मॉल कैप साइडवेज ही दिखाई पड़ता है जब तक इस रेंज में ये ट्रेड कर रहा है। कुछ स्टॉक्स के बारे में बात कर लेते हैं जहां पर हम खरीदारी के बारे में सोच सकते हैं। तो सबसे पहला स्टॉक है एशियन पेंट्स। आपको एक अच्छी खासी गिरावट स्टॉक में देखने को मिली है। 3250 के आसपास सपोर्ट था, लेकिन ये सपोर्ट हमें टूटता हुआ नजर आया और स्टॉक 3000 के लेवल को अप्रोच कर रहा है। 3000, 3050 ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा जोन है जहां पर आप लॉन्ग टर्म के लिए एशियन पेंट्स को एक्यूमुलेट करने के बारे में सोच सकते हैं, क्योंकि ये जो तेज़ी देखने को मिली थी, ये जो ब्रेकआउट देखने को मिला था, इस ब्रेकआउट कैंडल का जो लो था वो इसी जोन में था, तो यहाँ पर हम खरीदारी के बारे में सोच सकते हैं। दूसरा स्टॉक है टाइटन कंपनी। टाइटन में फिलहाल टेक्निकली काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेंथ देखने को मिल रही है। आप देख पाएंगे किस प्रकार से रेजिस्टेंस लेवल पर एक तेज़ी के बाद आपको ये सस्टेन होता हुआ नजर आता है। तो अगर कोई भी स्टॉक सस्टेन होता है रेजिस्टेंस पे या फिर सपोर्ट पे और उसके बाद वो ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन करता है तो उस पर हम विश्वास रख सकते हैं। और टाइटन में कुछ ऐसी सिचुएशन है, अच्छा खासा यहाँ पर कॉन्सोलिडेशन हुआ है, ये ब्रेकआउट होता है तो ये तेज़ी आपको कंटिन्यू रहती हुई नजर आ सकती है। तो फिलहाल स्टॉक में एक अच्छा पैटर्न बन रहा है, दो महीने का कॉन्सोलिडेशन ऑलरेडी हो चुका है। तो अगर ये हाई हमें टूटता हुआ नजर आता है तो अप्रॉक्सीमेटली 2650 के आसपास आप सपोर्ट लेकर, स्टॉप लॉस लेकर खरीदारी करने के बारे में सोच सकते हैं। थोड़ा सा आप लंबा यहाँ पर खेलने की कोशिश कर रहे हैं तो छब्बीस के नीचे ही आपको स्टॉप लॉस लेना चाहिए। एक अच्छी पोजीशन यहाँ पर आप बनाने के बारे में सोच सकते हैं। तीसरा स्टॉक है एस्ट्रल लिमिटेड। टेक्निकली देखे जाएं तो यहाँ पर एस्ट्रल में काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिली है। 2000 का जो लेवल था उसे भी रिस्पेक्ट नहीं किया है, तो टेक्निकली वीक है, उसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप खरीदारी करना चाहते हैं तो एक स्टॉक अच्छा है, एक अच्छी कंपनी है, फाइनेंशियल्स काफ़ी अच्छे हैं, वैल्यूएशन ऑफकोर्स महंगे, उसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन अगर आप यहाँ पर कंफर्टेबल हैं महंगे वैल्यूएशन के साथ तो थोड़ा बहुत तो यहाँ पर एक्यूमुलेट करना बनता है। यहाँ पर पहले भी रिटेस्ट करके स्टॉक ऊपर गया था, फिलहाल स्टॉक हमें नाइनटीन को अप्रोच करता हुआ नजर आता है। तो ओवरऑल ये जो जोन है काफ़ी अच्छा जोन है जहां पर एक्यूमुलेशन करने के बारे में सोचा जा सकता है। आई होप आपको वीडियो पसंद आता है, कुछ सीखने को मिलता है। Thank you, stay happy, happy investing.